अस्सलाम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो ये वीडियो उन सभी कैंडिडेट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है जो कैंडिडेट 2024 में बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस JKBOPEE के थ्रू देने वाले हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स बताने वाला हूं जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूं जो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। इसलिए इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp group दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते और देख लेते हैं यहाँ पे आप लोगों के लिए क्या कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। तो देखिए, जो कैंडिडेट अभी एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं या जो कैंडिडेट अभी ट्वेल्थ में है और अभी उन्होंने जो वो मार्च में एग्जाम देना और उसके बाद वो एंट्रेंस की तैयारी करेंगे, मार्च अप्रैल में फॉर्म निकलेंगे, जून जुलाई में आपका एंट्रेंस होगा। तो उन कैंडिडेट्स को देखिए, जो जो कैंडिडेट एंट्रेंस देने वाले हैं सभी कैंडिडेट्स को इतना पता होता है कि बीएससी नर्सिंग JKBOPEE के थ्रू हम कर सकते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि पैरामेडिकल की भी कुछ अच्छी ब्रांचेज हैं, टेक्नोलॉजी कोर्सेज की भी कुछ अच्छी ब्रांचेज हैं। इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाला हूं कि नर्सिंग के अलावा इस एंट्रेंस के थ्रू आप बीएससी, इस एंट्रेंस के थ्रू आप JKBOPEE के अंडर कौन कौन सा अदर कोर्स कर सकते हो और कौन कौन सा अच्छा कोर्स उनमें रहेगा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। अगर आपको बीएससी नर्सिंग में एडमिशन ना भी हो जाए, बीएससी नर्सिंग में सिलेक्शन ना भी हो जाए, तो इसी एंट्रेंस के थ्रू, इसी स्कोर के थ्रू आप कुछ और कोर्स कर सकते हैं, पैरामेडिकल का कोई कोर्स कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी का कोई कोर्स कर सकते हैं। अब कोई कोर्स अगर है तो कौन कौन सा कोर्स है वो मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूँ, डिटेल में समझाने वाला हूँ। तो देखिए, अगर आप अभी ट्वेल्थ में हैं और आप अभी फिलहाल अपने एग्जाम की तैयारी कर लो, मार्च में आप एग्जाम दे दो, कि उसमें आपका क्या होगा कि ट्वेल्थ आपको जो है वो क्लियर हुआ होगा, उसके बाद फिर आपको अलेवंथ रह, एक रह गया होगा, अप्रैल मई में आप जो वो अलेवंथ का भी क्लियर कर सकते हो, उसका भी अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। उसके बाद फिर आप जो वो इसको रिवाइज वगैरह करके आसानी से अच्छा स्कोर इसमें ला सकते हो। और जिन्होंने ऑलरेडी ट्वेल्थ पास किया है वो दिन रात आज से मेहनत कर लो। अभी आपके पास चार पांच महीने का टाइम है, ये चार पांच महीने काफी क्रूशल है आपके लिए। इन चार पांच महीनों में आप अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर लो, क्योंकि अभी तो आपको टेंशन नहीं है, इधर एग्जाम देना है, उधर एग्जाम देना है, ये करना वो करना, आप तो कुछ भी नहीं, आप फ्री हो, इसलिए आप दिन रात अपना टाइम जो है वो इसको यूटिलाइज कर लो अपनी प्रिपरेशन में, ताकि आपका स्कोर अच्छा आ जाए। और स्कोर अगर आपका अच्छा आ जाएगा आपको अच्छे कॉलेज में एडमिशन होगा, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है इसमें, और खासकर अगर आप ओपन मेरिट से बिलोंग करते हैं उसमें आपका कंपटीशन बहुत ज़्यादा। अभी एसटी में भी कुछ कैटेगरीज ऐड हुई हैं और बाकी रिजर्वेशन पॉलिसी भी हमारी चेंज हुई, तो इसलिए कंपटीशन आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा रहेगा। मेहनत आप जितना ज़्यादा कर सकोगे उतना कर लो, टाइम का कुछ पता नहीं चलेगा। जो टाइम आपके पास बचा है, ये जनवरी, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, चार पाँच महीने आपके हैं। जून में आपको, जून के पहले वीक में आपका एग्जाम होगा, सात आठ जून तक आपका एग्जाम होगा, पांच महीने आपके पास है। पांच महीने बहुत टाइम होता है, पांच महीने में यूपीएससी की तैयारी कर सकता है इंसान, इस एंट्रेंस की तो कोई बात ही नहीं है। इसलिए जितना आप कर सकते हो उतना आप कर लो। तो चलिए अपने टॉपिक पे आ जाते हैं और जान लेते हैं। और जो अभी ट्वेल्थ का एग्जाम दे रहे हैं वो अपना ट्वेल्थ का भी क्लियर कर लो, और साथ में अगर आपको टाइम बचता है तो अलेवंथ को भी नजर मार लो, नहीं तो आप एग्जाम दे के भी उसको दे सकते हैं, लेकिन कोशिश कर लो कि अलेवंथ को भी थोड़ा थोड़ा एक एक दो दो घंटे आज से देने की, ताकि आपको आगे चल के टाइम बच जाए, क्योंकि ट्वेल्थ तो वैसे भी आपको पूरा क्लियर हुआ होगा। दिन में आप ट्वेल्थ का पढ़ लो और शाम को आप जो वो अलेवंथ का पढ़ लो एक महीने तक, फिर उसके बाद लास्ट के दिनों में आप ट्वेल्थ का ही यहाँ पे देख लेना।
अब देखिए, जब आप बीएससी नर्सिंग का फॉर्म आपके मार्च में इंशाल्लाह निकलेंगे, जब आप फॉर्म भरने जाओगे वहां पे आपको होगा BSc nursing, BSc paramedical, BSc technology, ठीक, तीन कोर्सेज यहाँ पे आपके होंगे और तीनों कोर्सेज के लिए एक ही एप्लीकेशन फॉर्म आपका लगेगा, एक ही फी आपको तीनों कोर्सेज के लिए लगेगी और तीनों कोर्सेज के लिए आप लोगों को जो है वो एक ही एंट्रेंस देना पड़ेगा। अब इसमें आपको क्या काम करना होगा तीनों के लिए, उसके लिए जब आपके फॉर्म आ जाएंगे, जब आप फॉर्म भरने जाओगे तो वहां पर आपको पहले ही पेज में दिखा होगा कि भैया आपको कौन कौन सा कोर्स करना है, बीएससी नर्सिंग करना है, बीएससी पैरामेडिकल करना है या बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्स करना है। उसमें स्टूडेंट क्या काम कर देते हैं, वो बीएससी नर्सिंग को बड़ा टिक मार के जाते हैं, पैरामेडिकल और टेक्नोलॉजी को वहीं पे छोड़ जाते हैं। जब वो काउंसलिंग के लिए जाते हैं बीएससी नर्सिंग में कट ऑफ ज्यादा हो गया, फिर उनको प्राइवेट की कोई सीट वगैरह मिलती है या सिलेक्शन ही नहीं होती है, साल आपका वेस्ट हो जाता है। आप वो गलती नहीं करना। आप क्या काम करेंगे, आप बीएससी नर्सिंग को भी टिक दे देना, बीएससी पैरामेडिकल को भी टिक दे देना और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज को भी टिक दे देना, क्योंकि पैरामेडिकल और टेक्नोलॉजी कोर्सेज में कुछ ऐसे अच्छे अच्छे कोर्सेज हैं जिनका स्कोप नर्सिंग से भी काफी अच्छा है और जिनका आपको प्राइवेट में भी काफी ज्यादा डिमांड है, गवर्नमेंट में भी काफी ज्यादा डिमांड है। इसलिए आप जब फॉर्म भरने जाओगे, ये बात मेरी आज से ही याद रख लेना, उस टाइम भी मैं आपको याद दिला दूंगा, तीनों ऑप्शंस को वहां पे आपको टिक करना पड़ेगा ताकि आप तीनों के लिए यहाँ पे एलिजिबल रहोगे। अदरवाइज आप एक ही नर्सिंग को रखोगे तो नर्सिंग के लिए जा सकते हो, पैरामेडिकल वगैरह में नहीं जा, जा सकते हो। अब नर्सिंग के अपार्ट कौन कौन से पैरामेडिकल और टेक्नोलॉजी कोर्सेज है, देखिए पैरामेडिकल और टेक्नोलॉजी कोर्सेज में बहुत सारे कोर्सेज आते हैं और बहुत सारे अच्छे अच्छे कोर्सेज हैं, जिसमें वन बाय वन करके मैं आपको नाम बता रहा हूं, आप इसको नोट भी कर सकते हैं, लिख भी सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा मेरे हिसाब से कौन कौन सा अच्छा है और उनका स्कोप कैसा यहाँ पे आपका रहने वाला है। सबसे पहले BSc in medical lab technology, ये भी आपको उसी एंट्रेंस के थ्रू, उसी फॉर्म के थ्रू होता है, बीएससी पैरामेडिकल में ये आता है। BSc in medical lab technology, BSc in operation theatre technology, BSc in renal dialysis, BSc in radiography technology, BSc in anaesthesia and operation theatre, BSc in anaesthesia technology, BSc in cardiac care technology, BSc in respiratory care technology, BSc in radiation technology, BSc in perfusion technology, BSc in medical technology, BSc in neuroscience technology, radiotherapy, physiotherapy, BSc in radiology and imaging technician, BSc in cardiac technology, BSc in radiology. ठीक, देखिए आप आपने देखा कितने सारे कोर्सेज हैं, लगभग 10-15 के आसपास ये कोर्सेज हैं जो आपको पैरामेडिकल और टेक्नोलॉजी में आते हैं नर्सिंग के अलावा। ठीक, इन सभी कोर्सेज को करने के लिए आपको क्या काम करना पड़ेगा, पैरामेडिकल और नर्सिंग, पैरामेडिकल और टेक्नोलॉजी को उस टाइम आपको टिक देना पड़ेगा ताकि आप इन कोर्सेज के लिए एलिजिबल रहोगे। अगर आपका नर्सिंग ना भी हो जाता, नर्सिंग में सिलेक्शन ना भी हो जाती है, तो मेरे ख्याल से नर्सिंग से भी अगर ज्यादा कोई किसी का स्कोप है तो वो पैरामेडिकल के लिए है। इसमें अब मैं आपको बता रहा हूँ इतने सारे कोर्स इनमें अच्छे अच्छे कोर्सेज कौन है। देखिए जैसे आपका BSc in medical lab technology है, ये कोर्स काफी अच्छा होता है। इसमें आपको पता है कि टेस्ट्स वगैरह जो भी होते हैं, जब आप किसी भी डॉक्टर के पास चले जाते हो, इसमें मैंने ऑलरेडी डिटेल वीडियो भी डाला दस बारह मिनट का, आपने देख भी लिया होगा।
जब कभी पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है उस टाइम डॉक्टर उसको कुछ टेस्ट्स करने के लिए बोलता है, एक्सरे वगैरह कुछ करने के लिए बोलता है। तो जो कैंडिडेट वो एक्सरे वगैरह करते हैं, आप जाते हो बाहर लैब में जाते हो, प्राइवेट जाते हो, वो आपको 600-700 रुपये टेस्ट का ले लेते हैं, पाँच मिनट में वो आपको एक्सरे एक्सरे देते हैं या 200-300 भी ले लेते हैं, कुछ का दे देते हैं। अब ये कोर्स करके आप वही कर सकते हो, वही लैब अपनी डाल सकते हो और उसमें आपका अगर गवर्नमेंट में सिलेक्शन ना भी हो जाए, जॉब अगर आपको गवर्नमेंट जॉब ना मिले, पैरामेडिकल काउंसिल से आपको लाइसेंस मिल जाएगा, आप आसानी से अपने लैब डाल के और अच्छी खासी अर्निंग आप उसमें कर सकते हैं, अच्छा खासा रेवेन्यू आप उसमें जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपका BSc operation theatre technology. Operation theatre technology से ऑपरेशन थिएटर से ही आपको पता चला चल गया होगा कि काटने मारने का ही कुछ रिलेटेड कोर्स है। देखिए जब किसी भी पेशेंट की सर्जरी वगैरह होती है उसमें जो सर्जन होता है डॉक्टर वो एक ही होता है, उसके बाद थिएटर नर्सेज दो तीन होती हैं और उसके साथ साथ उसमें इंपॉर्टेंट रोल जो होता है वो ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियंस का होता है, जो उस ऑपरेशन को परफॉर्म करने में डॉक्टर्स की हेल्प करते हैं। ऐसा नहीं कि वो वहां पर बेड की सफाई करते हैं, झाड़ू वगैरह मारते हैं, वो काम आपका नहीं होता है। इसमें थिएटर में जो भी अदर मेडिसिन रिक्वायर्ड होती हैं या अदर जो कुछ भी काम थिएटर में होता है उस उसके साथ जो सर्जन डॉक्टर होता है उसके साथ हेल्प करना सर्जरी वगैरह परफॉर्म करने में, तो उनका वो इन्हीं ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियंस का ही काम होता है। वही अब, अब ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन का ये मतलब नहीं है कि आप फिर कहोगे कि हम ऑपरेशन डॉक्टर हैं, डॉक्टर तो नहीं होता, टेक्नीशियन होते हैं। जैसे अगर कोई करता होता है ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन, उसको आप जाके बोलना, वो बोलता है मैं ऑपरेशन डॉक्टर हूँ। ऑपरेशन डॉक्टर नहीं होता, वो डॉक्टर्स की हेल्प वगैरह करते हैं वहां पे सर्जरी को परफॉर्म करने में। डॉक्टर एक होगा, बाकी दो तीन नर्सेज होते हैं, दो चार आपके थिएटर टेक्नीशियंस होते हैं और सर्जरी वहां पे पेशेंट की यहाँ पे परफॉर्म होती है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप देख लोगे नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट कोर्स इसमें, इंपॉर्टेंट क्या मतलब अच्छा कोर्स है वो रेडियोलॉजी रेडियोलॉजी या रेडियोग्राफी, बीएससी रेडियोलॉजी या रेडियोग्राफी। ये कोर्सेज देखिए जो बड़े बड़े टेस्टर्स होते हैं पेशेंट को, जैसे आपका एमआरआई है, सीटी स्कैन है, जो लगभग दो दो तीन तीन हजार के टेस्टर्स होते हैं। तो जो ये टेस्टर्स परफॉर्म करते हैं, आपको सभी को पता है कि रेडियोलॉजी मतलब सीटी स्कैन हर जगह नहीं होता है या एमआरआई वगैरह हर जगह नहीं होता है, उसके लिए कुछ कुछ जगहों पे लैब्स वगैरह होती हैं। तो जो ये बड़े बड़े टेस्ट परफॉर्म करते हैं उन्हीं को यहाँ पे रेडियोलॉजी टेक्नीशियंस कहते हैं। अब रेडियोलॉजी टेक्नीशियंस में एक डॉक्टर भी होता है जिसको यहाँ पे रेडियोलॉजिस्ट कहते हैं, वो एमबीबीएस एमडी करके ही बनता है। ऐसा नहीं कि डिप्लोमा करके आप रेडियोलॉजिस्ट बनोगे। जैसे कोई रेडियोलॉजी टेक्नीशियन होता है वो उस, उसने भी अपने इंस्टाग्राम बायो में रेडियोलॉजिस्ट लिखा हुआ होता है। हालांकि रेडियोलॉजिस्ट वो होते नहीं है, वो रेडियोलॉजी टेक्नीशियंस होते हैं। वहां पे जो टेस्टर्स वगैरह होते हैं उनको परफॉर्म वगैरह वो करते हैं वहां पे, तो वही होता है रेडियोलॉजी टेक्नीशियंस। ये कोर्स मेरे ख्याल से इसकी काफी डिमांड अभी भी है और आने वाले दिनों में भी इसकी काफी ज्यादा डिमांड है, क्योंकि इसमें जो है वो एक तो इसमें आप अर्निंग अच्छी खासी कर सकते हैं, क्योंकि एमआरआई पांच हजार का होगा या सीटी स्कैन चार हजार का होगा, तीन हजार का होगा, और वैसे जब तीन हजार पांच हजार का टेस्ट हो तो उसमें आपका रेवेन्यू भी अच्छा होता है। और उसके साथ साथ ये ज्यादा कैंडिडेट कर भी नहीं पाते हैं, अपनी लैब वगैरह डालते भी नहीं है, क्योंकि इसमें अगर आपका फाइनेंशियली आप फैमिली बैकग्राउंड आपका सही है आप 20 लाख 30 लाख इन्वेस्ट कर सकते हो, डिग्री करके आप अपनी लैब वगैरह डाल सकते हो। उसमें जो मशीन्स आती हैं वो काफ़ी महंगी महंगी होती हैं, 20-20 लाख की मशीन्स भी हो सकती हैं इसमें। इसलिए आपको पोटेंशियल अगर है 40-50 लाख इन्वेस्ट करने का तो रेडियोलॉजी आप कर लो, उसके बाद आप अपनी लैब आसानी से डाल के टेस्ट वगैरह परफॉर्म करवा सकते हैं वहाँ पे, और आपकी अर्निंग अच्छी खासी इसमें हो सकती है। नहीं तो हॉस्पिटल्स में भी इसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड होती है और हॉस्पिटल्स में भी इसकी पोस्टर्स वगैरह निकलती हैं। उसके बाद यहाँ पे नीचे नेक्स्ट जो कोर्स है वो एनेस्थीसिया टेक्नोलॉजी है। एनेस्थीसिया टेक्नोलॉजी आप लोगों को पता ही होगा, खासकर लड़कियों का ये काफ़ी फेवरेट कोर्स होता है। जब सर्जरी पेशेंट की होती है उस टाइम पेशेंट का जो बेहोश करना होता है वो एनेस्थीसिया टेक्नीशियंस का ही काम होता है, और लड़कियों का इस बेहोश करने का काफ़ी ज़्यादा शौक होता है। और ज़्यादातर जो एनेस्थीसिया टेक्नीशियंस होती हैं वो लड़कियां होती हैं। किसी भी हॉस्पिटल में जाके चेक करना या सिलेक्शन लिस्ट भी अगर आप चेक कर लोगे ना, वहाँ पे देख लेंगे ना एनेस्थीसिया टेक्नीशियन, एनेस्थीसिया टेक्नीशियन लड़कियां ही ज़्यादा होती हैं। तो एनेस्थीसिया टेक्नीशियन इसी रिलेटेड होता है कि पेशेंट्स को बेहोश करना है, उसमें ऐसा नहीं कि बेहोश करके वो उसमें आप उसको जो है वो लोहे की राड सर पे मार दोगे और बेहोश कर दोगे, ऐसा नहीं होता, ऐसे ऐसे बेहोश नहीं किया जाता है। मेडिसिन होती हैं जो एनेस्थेटिक मेडिसिन होती हैं, उनका कितना डोज देना है पेशेंट को, किस हिसाब से कौन कौन सी मेडिसिन उसमें हमने देनी है, तो ये सारा जो कैलकुलेशन वगैरह होता है और पेशेंट को डोज जो देना होता है वो इन्हीं एनेस्थीसिया टेक्नीशियंस का काम होता है। वो भी डॉक्टर नहीं है, वो टेक्नीशियंस हैं, ठीक। तो बीएससी एनेस्थीसिया करके आप आसानी आसानी से गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जो है वो काम कर सकते हो। इसकी भी पोस्टेज निकलती रहती है, लेकिन इसमें आप प्राइवेट में जो है वो कहीं पर जॉब वगैरह नहीं कर सकते हो, अपने लैब वगैरह नहीं डाल सकते हो, क्योंकि बेहोश आप अपने लैब पे लैब पे किसको कर सकते हो। मेडिकल लैब कर लोगे तो अपनी लैब डालोगे, टेस्ट परफॉर्म करोगे, रेडियोलॉजी करोगे तो अपने फिर से लैब डाल के टेस्ट परफॉर्म करोगे, लेकिन एनेस्थीसिया डाल के किसको आप बेहोश करोगे, किसी को नहीं बेहोश कर सकते हो। तो बहरहाल मेरे ख्याल से वीडियो भी काफ़ी लंबा हो गया, दस मिनट का हो गया। इसके अलावा यहाँ पे आपका फिजियोथेरेपी भी काफ़ी अच्छा कोर्स है, फिजियोथेरेपी काफ़ी अच्छा कोर्स है। इसकी जो डिमांड है वो अब्रॉड काफ़ी ज़्यादा डिमांड है फिजियोथेरेपी की, तो इन कश्मीर में भी आने वाले दिनों में इसकी काफ़ी डिमांड बढ़ रही है, लेकिन अब भी इसकी उतनी ज़्यादा डिमांड है नहीं, फिजियोथेरेपी की उतनी ज़्यादा डिमांड नहीं है, लेकिन इसमें ज़्यादा इसकी सीट्स नहीं होती तो कैंडिडेट्स भी इसमें ज़्यादा नहीं होते हैं, तो उस वजह से अगर वैकेंसी निकलती है तो चांसेस आपके होंगे सिलेक्शन के। नहीं तो अगर आप अब्रॉड का सोचते हैं तो फिजियोथेरेपी आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, और कश्मीर में भी आगे चल के इसकी डिमांड बनने वाली है। करंटली उतनी ज़्यादा डिमांड नहीं है इसकी, लेकिन डिमांड है, लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं है। आने वाले टाइम में इसकी काफ़ी डिमांड बनने बढ़ने वाली है। इसमें भी आप जो है वो विदाउट मेडिसिन जो जिनको कश्मीरी में कहते हैं अंगवाटो डॉक्टर, तो वही होता है। बहरहाल जो भी है आप सभी को पता ही होगा कि कुछ और इसमें जो कोर्सेज होंगे उन पर मैं सेपरेट वीडियो डालूंगा। मेरे ख्याल से ये दो चार कोर्सेज जो इसमें पैरामेडिकल टेक्नोलॉजी के कोर्सेज हैं, जो अच्छे अच्छे कोर्सेज हैं जिनके बारे में मैंने आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे दी। अगर आपको सभी कोर्सेज के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए, कौन सा कोर्स किस रिलेटेड होता है, उसमें क्या पढ़ना होता है, क्या समझाना होता है, आप मुझे बता सकते हैं। मैं डिटेल में दस बारह मिनट का वीडियो उस पर लगेगा, मैं डालूंगा। फिलहाल वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, आपका भी टाइम वेस्ट जा रहा होगा। फिलहाल वीडियो को यहीं पर खत्म कर लेते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं नेक्स्ट वीडियो उस पर डाल के आपको सारा का सारा डिटेल में समझा दूंगा। कोई डाउट होगा मुझे कमेंट सेक्शन में बोल, बोल पूछ देना। बाकी टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप जो ज्वाइन कर देना, वहां पे आपको सारा कुछ मिलता रहेगा।